Hello student, welcome back to my channel commerce Geeta. तो आज का जो टॉपिक है आपका भारतीय ब्रिटिश मूर्तिकार हैं, जो क्या जिनका नाम है Aneesh Kapoor। जो आपका यहाँ पे एक पूरा कंप्लीट डिटेल्स में आपको बताया जाएगा। और ये इनके ये भी बता देते हैं कि Aneesh Kapoor से ज़्यादा, मतलब जो Aneesh Kapoor हैं, इनकी विशेषताओं से ज़्यादा इनकी मूर्तियाँ जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो उसको बहुत अच्छे से ध्यान से ये पूरा डिटेल्स में आपको बताएंगे विद पिक्चर्स के साथ। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। आपको ये भी बता देते हैं स्टार्ट करने से पहले तो एक बार तो सभी लोग शेयर भी कर दीजिएगा। तो बता देते हैं आपकी डेली artist की जो क्लास चलती है, डेली artist की क्लास चलती है, तो यहाँ पर अगर आपको किसी को भी रिवीजन करना है तो आप लोग सात बजे यहाँ पर ज्वाइन हो सकते हैं। ये नए स्टूडेंट के लिए है, जो पुराने स्टूडेंट के लिए, नए स्टूडेंट के लिए है, तो बता देते हैं सात बजे डेली क्लास चलती है, तो आप लोग उसको ज्वाइन करें कि ताकि आपके artist के एक भी क्वेश्चन आपके गलत ना हो। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। Aneesh Kapoor पहले देख लेते हैं। Aneesh Kapoor ये हैं, तो आप लोग सब लोग जानते हैं Aneesh Kapoor को। तो पहले हम देखते हैं इनका जो बॉर्न है, तो ये बॉर्न है यहाँ पे इनका जो है बारह मार्च को इनका जन्म हुआ है और कब, उन्नीस सौ चौवन में मुंबई महाराष्ट्र में हुआ है। ठीक है, ये चीज़ हो गया है। अब हम बात करते हैं कि देखो Aneesh Kapoor, Aneesh Kapoor में आप इनके सबसे ज़्यादा देखेंगे कि इनकी जितनी भी पिक्चर, मैं आपको इस भी पिक्चर के बारे में अभी कुछ नहीं बता रही हूँ, अभी लास्ट में बताऊंगी, पूरे डिटेल्स में बताऊंगी, फिर उसके बाद पिक्चर्स बताऊंगी। पहले इसको समझते हैं, फिर उसको बाद अच्छे से करिएगा। देखो Aneesh Kapoor का आप लोगों ने जन्म याद रख लिया है, बा-, बाकी आपको याद रखना है कि भारतीय ब्रिटिश मूर्तिकार हैं। दूसरी चीज़ आपको याद रखना है कि ये जितने भी अपने जितने भी यहाँ पर बनाते थे, स्कल्पचर बनाते थे, वो सबसे ज़्यादा रेड कलर का सबसे ज़्यादा यूज़ करते थे। आप लोग इनकी पिक्चर में देख सकते हैं सबसे ज़्यादा रेड कलर का यूज़ करते हैं। यहाँ पर आप लोग ये भी देख सकते हैं, ये जो मदर एज माउंटेन वाला है, ये जो है आपका ऑर्बिट वाला, ये भी आपका रेड कलर में है। ज़्यादातर इनकी देखो आप लोग पिक्चर्स देख सकते हैं, सबसे ज़्यादा इनको आपको रेड कलर मिल जाएगा। आप लोग देख सकते हैं रेड कलर सबसे ज़्यादा इनकी पिक्चर्स में दिखता है। आप लोग देख ही सकते हैं यहाँ पर जो बहुत सारी पिक्चर हैं, अधिकतर आपको इनको रेड कलर में मिल जाएगी। ठीक है, तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आपका Aneesh Kapoor। तो Aneesh Kapoor का देखते हैं, ये तो मैंने आपको बता ही दिया है, इनका जो जन्म हुआ है बारह मार्च नाइनटीन फिफ्टी फोर में हुआ है, यानी कि उन्नीस सौ चौवन, तो मुंबई में हुआ है। और ये ब्रिटेन में ही पले बढ़े थे, लेकिन इनका जन्म कहाँ हुआ है, मुंबई में जन्म हुआ है, और लेकिन ये ब्रिटेन में ही पढ़े, मतलब पले बढ़े थे, यानी कि इनकी शिक्षा जो भी है वो सब इनकी ब्रिटेन में हुई थी। अब हम देखते हैं यहाँ पे जो इनका की जो पिता हैं, इनके जो पिता हैं कैसे हैं, पंजाबी हैं, माता यहूदी हैं, और इनकी जो जीवन साथी हैं जो जर्मनी हैं, यानी कि जर्मनी की इनकी मिसेज हैं। और ये वर्तमान में लंदन में रहते हैं। कौन? Aneesh Kapoor। ये आपको याद रखना है, ये तीनों ही आपके बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये चारों आप लोग याद रख लेना, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बाकी हम देखते हैं कि Aneesh Kapoor को यहाँ पे भारतीय ब्रिटिश मूर्तिकार के रूप में इनको जाना जाता है। वेरी इंपॉर्टेंट है, ये बहुत बार एग्जाम में आ जाता है, तो इसको आप लोग ज़रूर याद रखिएगा।
अब हम बात करते हैं इनकी जो कला शिक्षा है। कला शिक्षा है, इनकी कला शिक्षा कहाँ से हुई है? तो याद रखिएगा इनकी शिक्षा हुई है, इन्होंने दून स्कूल से पढ़ाई करने के बाद ये 1971 में इजराइल इंजीनियरिंग के लिए चले गए थे, लेकिन इनका मन तो लगा नहीं। अब देखो जिसका जो जो होती है ना, जो मन करता है, अब इंजीनियरिंग की पढ़ाई कर रहे हैं लेकिन उनका मन नहीं लग रहा है, वही चीज़ होता है जिसका जिसमें मन लगता है वो उसको हासिल करके ही रहता है, चाहे वो किसी तरीके से, वो एंड टाइम पर वही आ जाता है। कोई फोर्सफुली कुछ भी नहीं बन सकता है, कोई भी इंसान हो बिल्कुल नहीं बन सकता है। जो जिसका मन होगा उसी में इंटरेस्ट आएगा, उसी को काम करने में अच्छा लगेगा तो वो उसको अच्छे से ज़्यादा कर सकेगा। चलिए तो यहाँ पर देखते हैं इनकी ये चीज़ हो गया है। शिक्षा याद रखिएगा, दून स्कूल से पढ़ाई करने के बाद ये 1971 में इजराइल इंजीनियरिंग के लिए चले गए थे, लेकिन इनका मन न लगने पर ये कहाँ चले गए? 1972 में ये ब्रिटेन चले गए। कहाँ चले गए? ब्रिटेन चले गए। अब हम देखते हैं इनकी जो कलाकृति है। देखो इनकी सबसे ज़्यादा मैंने आपको क्या बताया था, इनकी विशेषताओं से ज़्यादा इनके जो बनाया है, स्कल्पचर बनाए हैं, वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। तो यहाँ पर पहले देखते हैं, जो सबसे पहले देखते हैं यहाँ पर, चलिए तो इसको देखते हैं यहाँ पे 1979 में 1000 नाम यानी कि 1000 नेम से एक कलाकृति बनाई थी जो अमूर्त ज्यामिति में है। तो इसको आपको दिखा देते हैं कैसी बनाई थी। तो ये है यहाँ पर आपका 1000 नेम, ये वाला है, ये आप लोग देख सकते हैं, ये वाली पिक्चर है, आप लोग देख सकते हैं ये कौन सी पिक्चर है, 1000 नेम है। जो कब बनाई है आपको भी पता है ना, कब बनाई है बताइएगा। 1979 में यहाँ पे 80, ठीक है, यानी कि एक साल के अंदर ये वाला जो बनाया है यहाँ पर, इसके बीच में इन्होंने इंस्टॉलेशन ये तैयार करा था यहाँ पर, जो है किसमें, अमूर्त ज्यामिति में। आप लोग देख सकते हैं अमूर्त यानी कि एब्स्ट्रैक्ट ज्योमेट्रिकल शेप में इन्होंने ये बनाया है। कौन सा, 1000 नाम यानी कि 1000 नेम, यहाँ पर लिखा है 1000 नेम। 179 से आप वो 1979 से इन 1980, ठीक है। बच्चे कहते हैं ना कि मैम हिंदी में बताया करें, तो उन्नीस सौ नवासी से आपका हो जाएगा 1980, ठीक है। चलिए तो ये चीज़ हो गया है। अब, अब हम बात करते हैं इनका ये जो पॉइंट हो गया, ये पॉइंट क्लियर हो गया ना, पहला वाला पॉइंट। एक एक पॉइंट को क्लियर करते चलेंगे कि ताकि आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाए, ठीक है। चलिए तो अब हम बात करते हैं यहाँ पे 1990 में यानी कि 1990 में अपना इंस्टॉलेशन वेनिस बिनाले में ग्रेट ब्रिटेन के प्रतिनिधित्व किया, यानी कि 1990 में इन्होंने एक अपना इंस्टॉलेशन मतलब जो वेनिस बिनाले में एक ग्रेट ब्रिटेन का प्रतिनिधित्व किया, वो हम देखते हैं यहाँ पे कौन सा है। तो यहाँ पर है वॉइड फील्ड है, ये जो है वेनिस बिनाले में, वेनिस बिनाले में जिसका यहाँ पे वॉइड फील्ड कह सकते हैं या फिर बोल सकते हैं शून्य क्षेत्र, जिसका माध्यम है खुरदरा बलुआ पत्थर के साथ 16 ब्लॉक हैं जिसमें, किस, कितने हैं? सोलह ब्लॉक हैं, जिसमें होल भी उसमें बनाए गए हैं। अभी आपको पिक्चर दिखाएंगे तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। इस बिनाले में प्रीमियर डोमिला का सम्मान इनको प्राप्त हुआ था। अब देखते हैं कि इनका जो ये कौन सी, किसकी बात कर रहे हैं, ये आप लोग देख सकते हैं, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं ये जो है कौन सा वर्ल्ड फील्ड है। तो इसको आप लोग को याद रखना है, याद रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पर आपको वॉइड फील्ड है, याद रखिएगा, वॉइड फील्ड है जो आपका वेनिस बिनाले में इनको यहाँ पर बनाया था। तो यहाँ पर जो है माध्यम कैसा हो जाएगा, खुरदरा बलुआ पत्थर। ये जो आप देख रहे हैं ये खुरदरा बलुआ पत्थर है, ठीक है। और यहाँ पर आपको याद रखना है कि इसमें ये जो बनाए हैं सोलह ब्लॉक हैं जिसमें होल भी बनाए हैं, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए तो बड़ा वाला दिखा देती हूँ, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये होल बने हैं, यहाँ पर उसमें होल भी बनाए हैं। और इनको इसी बिनाले में जो है यहाँ पे वेनिस बिनाले में इनको प्रीमियर डोमिला का सम्मान प्राप्त हुआ था, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया आपको। देखो साथ साथ में इसको क्लियर करते जाइएगा, इसीलिए मैं ऊपर नीचे करके इसको आपको पढ़ा रही हूँ कि आपका एक एक पॉइंट क्लियर हो जाए और आप उसको देख लें, क्योंकि आप लोग ऐसे ही पढ़ते जाएंगे पढ़ते जाएंगे तो समझ में आएगा नहीं, तो कोई मतलब नहीं है, ठीक है। चलिए तो अब हम बात करते हैं यहाँ पे 2002 में मार्सियाज, 2002 में मार्सियाज इंस्टॉलेशन बनाया लंदन की टेट मॉडर्न गैलरी के टरबाइन हॉल में। जो लंदन की जो टेट मॉडर्न गैलरी है, कभी-कभी एग्जाम में पूछ लिया जाता है टेट मॉडर्न गैलरी कहाँ पर है, तो आपको बताना है कि लंदन है। सभी लोग ने पढ़ा होगा, ऐसे ही पढ़ते पढ़ते ऐसी समझ में आ जाता है। इससे पता लग जाता है कि ना हम लोगों ने कितना पढ़ा है, कितना नहीं पढ़ा है, कितना पता है, है इसीलिए इस टाइप से क्वेश्चन आ जाते हैं। तो पूछ लिया जाता है कि टेट मॉडर्न आर्ट गैलरी कहाँ पर है, तो आप बता सकते हैं लंदन में है। बाकी तो इनके बारे में ही पढ़ ही रहे हैं। तो यहाँ पे मार्सियास की पहले बात करते हैं। मार्सियास जो इंस्टॉलेशन इन्होंने बनाया था, कब बनाया था? 2002 में बनाया है। और ये कहाँ पर? लंदन की टेट मॉडर्न गैलरी के टरबाइन, जो टरबाइन हॉल के लिए इन्होंने बनाया था, जिसका साइज़ कितना है? 550 फीट है, यानी कि 155 मीटर है। और इसका डिज़ाइन है एक मांसल लाल प्लास्टिक झिल्ली से जुड़े तीन बड़े स्टील के छल्ले की सहायता से एक तुरही का रूप बनाया गया है। तुरही मतलब जैसे तुरही आप लोग जैसे होता है ना खाने वाला, उसकी तरह, उसी तरह से एक बनाया है इन्होंने। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये वाली पिक्चर, देखो ये वाली पिक्चर है, ये है, ये है मार्सियास का है। ये जो आप पिक्चर देख रहे हैं कौन सी हो जाएगी? मार्सियास की हो जाएगी। अब मार्सियास की आप लोगों ने ये पिक्चर देख ली, इसका ही साइज़ जो है 550 फीट है। कितना है? 550 फीट हो जाएगा, यानी कि आप बता सकते हैं कि कितना, 155 मीटर। आप लोग देख सकते हैं कि मतलब कितना ज़्यादा बड़ा है, आप सोच सकते हैं। जो मार्सियाज है इंस्टॉलेशन जो बनाया है यहाँ पर, मतलब ये कितना ज़्यादा बड़ा है, 550 फीट। आप सोच सकते हैं कितना ज़्यादा बड़ा हो गया। चलिए तो ये चीज़ हो गया है, इसको सबको समझ में आ रहा है या नहीं एक बार कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पर है वही चीज़ है आपका एक मांसल, ये तो सब बता ही दिया है, एक मांसल लाल प्लास्टिक झिल्ली से जुड़े तीन बड़े स्टील के छल्ले की सहायता से एक तुरही का रूप यहाँ पर बनाया है, तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए तो क्लियर हो गया ये। सभी स्टूडेंट एक बार कमेंट करके बताते जाइएगा कि हाँ समझ में आ रहा है या नहीं, क्योंकि समझेंगे Aneesh Kapoor की सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ही इनका स्कल्पचर है, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्ज़ाम के लिए। सबसे ज़्यादा यही चीज़ इंपॉर्टेंट है कि इनका एक भी छूट ना पाए। हो सकता है किसी का साइज़ पूछ ले, हो सकता है माध्यम पूछ ले, ज़्यादातर माध्यम तो नहीं पूछता है, साइज़ इसका ज़्यादातर पूछ सकता है, साइज़ सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो साइज़ को ज़रूर याद रखिएगा। अब हम बात करते हैं यहाँ पे क्लाउड गेट। क्लाउड गेट है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप लोग भी जानते हैं। क्लाउड गेट बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, जो आपका किसने में बना है, 2006 में बना है, जिसका उपनाम क्या है, बीन के नाम से भी जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं, बीन के नाम से जानते हैं। स्थान कहाँ है, शिकागो के मिलेनियम पार्क में स्थान इसका हो जाएगा। बाकी हम बात करते हैं यहाँ पर जो नोट में लिख रखा है, संयुक्त राज्य अमेरिका में इनकी पहली स्थायी जो है यहाँ पे साइट विशिष्ट इंस्टॉलेशन है, यानी कि अभी तक इन्होंने जो बनाया वो अब मतलब एग्जीबिशन लगाते थे, प्रदर्शनी लगाते थे, लेकिन जो इन्होंने जो सबसे पहला बनाया था क्लाउड गेट जो 2006 में बनाया है वो स्थायी था, यानी कि स्टिल था, वहीं के वहीं था, ऐसा नहीं कि इसको कहीं और लेकर जा सकते हैं, कैसा नहीं, वो स्थायी साइट जो मतलब इंस्टॉलेशन इन्होंने बनाया था Aneesh Kapoor ने, ये है संयुक्त राज्य अमेरिका में, यानी कि कहाँ पर, शिकागो में, और शिकागो के कहाँ पर, मिलेनियम पार्क में। तो ये चीज़ क्लियर हो गया। अब हम बात करते हैं इनका साइज़। साइज़ मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको देखिएगा। साइज़ है यहाँ पे टेन इंटू थर्टीन इंटू, यानी कि लंबाई, चौड़ाई और यहाँ पर ऊंचाई हो जाएगी, ठीक है, यानी कि लंबाई ये हो जाएगी और इसकी चौड़ाई हो जाएगी और बाकी इसकी मोटाई जो वाली ये वाली हो जाती है, ठीक है। तो ये चीज़ क्लियर हो गया। अब हम बात करते हैं यहाँ पर इनका जो है, यानी कि जो ये चीज़ है ये आप लोग इसमें याद रख सकते हैं, मीटर में, ये फीट में दिया है, 33 है यहाँ पर, आप लोग देख सकते हैं 33 यहाँ पर जो है इंटू फोर्टी टू जो है इंटू सिक्सटी सिक्स फीट का है ये वाला, ये वाला आप लोग देख सकते हैं, जो है आपका 110 टन का है ये जो इन्होंने बनाया है, किसमें जो बनाया है स्टेनलेस स्टील में जो बनाया है इन्होंने, ये जो बनाया है इस क्लाउड गेट जो बनाया है वो कितने टन का है, 110 टन का है। अब हम देखते हैं क्लाउड गेट की भी पिक्चर देख लेते हैं। तो क्लाउड गेट ये वाला है, आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे Aneesh Kapoor यहाँ पर fame cloud gate in Chicago Millennium Park है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यही चीज़ इसी की बात कर रहे हैं यहाँ पर, यानी कि ये वाली जो चौड़ाई इसकी जो है, इसकी जो चौड़ाई है यहाँ पर ये हो जाएगी 13 हो जाएगी, इसकी जो मोटाई है यानी कि ये वाली जो मोटाई है यानी कि ये हो जाएगी 20 हो जाएगी, ठीक है। और इसकी जो लंबाई है इसकी आपकी लंबाई आप लोग समझ रहे हैं ना, ये वाली लंबाई, ये वाली लंबाई जो होती है वो हो जाएगी आपकी टेन हो जाएगी। यानी कि जो है तो अगर फीट में बात करते हैं तो थर्टी थ्री ये है आपका कितना हो जाएगा, थर्टी थ्री हो जाएगा। क्लियर। अब हम बात करते हैं यहाँ पर किसकी बात करते हैं, यहाँ पर नेक्स्ट जो है आपका कौन सा हो जाएगा यहाँ पर स्काई मिरर, वेरी इंपॉर्टेंट है। स्काई मिरर देखिएगा तो यहाँ पर है ये आपका स्काई मिरर, एक मिनट, ये 2001 है, कभी-कभी गलती हो जाती है तो यहाँ पर 2001 कर लीजिएगा। क्लियर। चलिए तो स्काई मिरर है जो आपका 2001 में ये बनाया है। बाकी स्थान है रॉकफेलर सेंटर यानी कि न्यूयॉर्क, ये अमेरिका में है। मतलब इंडिया में ऐसे कोई भी Aneesh Kapoor का नहीं है जो इंडिया में रखी हो, है ना। चलिए तो यहाँ पे इंडिया में भी देखने को देखने को क्या, वैसे तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं देखने को ही नहीं मिलता है, बहुत सारी एग्जीबिशन है तो कितनी कहाँ ही कोई जा ही पाता है। चलिए तो यहाँ पर है रॉकफेलर सेंटर जो न्यूयॉर्क अमेरिका में है, केंसिंगटन पार्क में है, ये भी बता देते हैं पार्क है यहाँ पर। ये स्काई मिरर है जो इसका साइज़ है 35 फीट, यानी कि जो है आपकी 35 फीट में बना हुआ है, यानी कि 11 मीटर, 11 मीटर के लगभग ये बना हुआ है। तो यहाँ पे चलिए स्काई मिरर के बारे में भी बता देते हैं। यहाँ पे स्काई मिरर, यहाँ पे स्काई मिरर है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, या आइकॉनिक स्काई मिरर 2018, ये 2018 में तो यहाँ पर मतलब ये बता सकते हैं कि मतलब 2018 में यहाँ पे स्थायी करा है, तो ये तो 2018 लिखा है, लेकिन इसका जो बनाने का समय है वो यहाँ पर ये बनाने वाला समय है। क्लियर, ये चीज़ बता दे रही हूँ, 2001 ही है, इसका 2001 ही राइट आंसर है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये वाला स्काई मिरर जो आपका यहाँ पर 35 फीट में ये बनाया हुआ है, 35 फीट मीटर है, यानी कि 11 मीटर का ये बना हुआ है। ठीक है, यानी कि इसका पूरा जो साइज़ है वो मतलब कितना हो जाएगा आपका, पूरा 35 फीट है। चलिए तो मतलब काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, आप लोग देख सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर कौन सा हो जाएगा, ये, ये हो जाएगा, ये दो हो गए। अब हम बात करते हैं यहाँ पे turning the world upside down, turning the world upside down है जो 2010 में ये बनाया हुआ है। स्थान कहाँ पे है, क्राउन प्लाजा यरूशलेम। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, थोड़ा ये हौच पौच हो गया है मुझसे, पता नहीं जब लिख रही थी तो मैं मुझे याद आया कि हाँ चलो इसको क्राउन प्लाजा भी लिख लेते हैं। चलिए तो यहाँ पर बता देते हैं स्थान कौन सा हो जाएगा, क्राउन प्लाजा यरूशलेम के इजराइल संग्रहालय में है। कौन सा, turning the world upside down. और इसका साइज़ कितना हो जाएगा, 16 फीट है। इसके कितना है, 16 फीट है, यानी कि इसकी हाइट जो है, यानी कि जो ऊंचाई है, ये वाली ऊंचाई अभी आपको दिखा देते हैं, आप लोग को अच्छे से और समझ में आ जाएगा। स्टेनलेस स्टील में बना हुआ है। तो यहाँ पर चलो देख, देखते हैं यहाँ पर ये वाली पिक्चर, ये वाली पिक्चर आपको दिख रही होगी, ये वाली पिक्चर है। यहाँ पे turning the world upside down है, यहाँ पे जो 2010 में बनाया है, 2010 में बनाया है, और इसका ही साइज़ बता रही हूँ। ये जो साइज़ आप लोग देख रहे हैं ये वाला, ये कितना हो जाएगा, 16 फीट का हो जाएगा। कितना, 16 फीट का ये हाइट है। बाकी ये आपको तो दिख ही रहा होगा कि स्टेनलेस स्टील में ये बना हुआ है। क्लियर। चलिए तो ये चीज़ लर्न हो ही गया होगा।
अब हम बात करते हैं नेक्स्ट जो है हमारा यहाँ पर इस वाले पेज का जो है आर्सेलर मित्तल ऑर्बिट टावर। अब हम देखते हैं यहाँ पर आर्सेलर मित्तल ऑर्बिट टावर है जो आपका यहाँ पर इसका जो समय है, जो इसका समय है कितना हो जाएगा, 2011 से 12 का इसका समय है। बाकी स्थान है कहाँ पर है ये, लंदन में, यानी कि ब्रिटेन में। लंदन ओलंपिक पार्क, देखो ओलंपिक में लिखना है इसको, मतलब वो लगाया और यहाँ पर इसको लिखा, लिखना ही भूल गई। चलिए तो आप लोग समझदार हैं, बाकी तो सभी समझदार हैं ना। चलिए तो इसको लिख लीजिएगा। चलिए तो लंदन ओलंपिक पार्क में ये है। बाकी इसका साइज़ है यहाँ पे 377 इसका फीट, मतलब 377 फीट में ये है, 115 मीटर में। तो दोनों ही आप लोग याद रखना, फीट में भी हो सकता है, मीटर में। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। बाकी इसका जो करेक्ट अगर टाइम पूछा जाता है तो यहाँ पर, मतलब टाइम कह रही हूँ सॉरी, जो इसका अगर करेक्ट साइज़ पूछा जाता है तो यहाँ पे 115 भी बोल सकते हैं, बाकी 114.5 कहीं कहीं ऐसे भी करके आ सकता है एग्ज़ाम में। ये भी बहुत ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये भी एग्ज़ाम में बहुत बार पूछा जाता है, इसका साइज़ बहुत बार ज़्यादा पूछा जाता है। आर्सेलर मित्तल ऑर्बिट, इसमें सबसे ज़्यादा दो ही तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एक है क्लाउड गेट और एक है दूसरा यहाँ पे ये वाला, ये वाला जो है आर्सेलर मित्तल ऑर्बिट। ये दो जो हैं बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछे जाते हैं ये Aneesh Kapoor के। इनका तो पूरा याद कर लेना आप लोग, ज़्यादातर साइज़ याद कर लेना, कौन से स्थान पर है, कौन से माध्यम में बना है, कहाँ पर ये स्थित है, ये सब याद रखना। इसका क्या उपनाम है, क्लाउड गेट का तो उपनाम है, इसका कोई उपनाम नहीं है, लेकिन आप लोग याद कर लेना, यहाँ पर जो बता रही हूँ उसको ज़रूर याद रखिएगा। अब हम बात करते हैं इसकी जो डिज़ाइन कैसी है। यहाँ पे लाल ट्यूबलर स्टील के यहाँ पे लूपिंग जाली से ये घिरा हुआ है। अब कैसे लूपिंग जाली से घिरा हुआ है तो चलिए देखते हैं। तो यहाँ पर ये जो है आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने तो पूरी पिक्चर ले ली है कि ताकि आपको अच्छे से दिखाई दे। देखो यहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे यही है आर्सेलर मित्तल ऑर्बिट, जिसका आप लोग को पता है ना साइज़, यानी कि जो साइज़ इसका जो है, यानी कि जिसकी हाइट की बात कर रहे हैं वो कितना हो जाएगा, एक सौ चौदह दशमलव पाँच। चलिए तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा 114.5 मीटर है, तो इसको याद रखिएगा। बाकी 115 मीटर इसका क्या हो जाएगा, इसका मतलब मीटर में इसका साइज़ हो जाएगा। तो आप लोग देख सकते हैं ये इसका ही साइज़ है, यहाँ पे लंबाई चौड़ाई ऊंचाई से कोई मतलब नहीं है, तो आप लोग दे, देख सकते हैं। क्लियर? तो यहाँ पे सब लोग बताते जाइएगा, तो यहाँ पर आपको समझ में आना चाहिए, बस यही है। बाकी इसका वो क्या कहते हैं वो भी आप लोग याद रखना कि समय याद रखना, 2011 से ये 12 में ये बना हुआ है। आप लोग इसको तो बहुत अच्छे से याद कर लीजिएगा, ये भी बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, तो आप लोग इसको मतलब समय याद रखना, समय याद रखना है, स्थान, स्थान को पता है ना कहाँ है ये बताइएगा, तो पता है ना कि लंदन के ओलंपिक पार्क है, तो ओलंपिक गेम के लिए यहाँ पर ये बनाया गया था। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं लंदन ओलंपिक पार्क में ये है बना हुआ है ओलंपिक। बाकी तो मैंने लिखवाया है, लिखने की ज़रूरत ही नहीं है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। बाकी तो पूरा नोट्स मैंने लिखवाया है तो आप लोग देख सकते हैं। बहुत अच्छा आपको तैयार करें, करवाएंगे कि ताकि आपका एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, जितना है इंपॉर्टेंट वो सब आपको करा दिया जाएगा। तो आप लोग डेली रिवीजन करा करें, इसीलिए मैं सात बजे क्लास लगा रखी है artist की, कि ताकि साथ साथ में आप लोग का रिवीजन भी होता रहे। इसीलिए थ्योरी की क्लास एक मस्ट है, तो थ्योरी की क्लास ज़रूर ज्वाइन करें, ये तो कंपलसरी है। सात बजे वाली क्लास सभी ज्वाइन करा करें। बहुत वो दो बजे वाली प्रैक्टिस सेट में तो ज़्यादा स्टूडेंट होते हैं, कोशिश करा करें कि इसमें भी सारे स्टूडेंट आया करें कि ताकि आपका प्रैक्टिस सेट, वो प्रैक्टिस सेट के साथ साथ आपकी थ्योरी भी चलती रहे। ऐसे तो आप पढ़ेंगे नहीं <laughs> बाकी तो नोट्स सबके रखे रहते हैं, बहुत अच्छी बात है, सबके पास नोट्स हैं, बहुत अच्छी बात है। लेकिन आप लोग कोशिश करा करो, बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनके पास नोट्स भी हैं, उनके पास कुछ पॉइंट्स नहीं लिखे होते हैं तभी वो लिखते रहते हैं। चलिए तो ये चीज़ है, बहुत अच्छी बात है। चलिए तो अब हम बात करते हैं यहाँ पे नेक्स्ट जो है, ये पूरा पॉइंट हो गया है ना। चलिए तो यहाँ पर ये पूरा बता दिया है ना, चलिए पूरा ही बता दिया है। Cloud gate, sky mirror, turning the world upside down, Arcelor Mittal orbit. चलिए तो ये चीज़ हो गया है। अब हम बात किसकी करेंगे यहाँ पे, नेक्स्ट है commander of the order of the British Empire. तो यहाँ पे कमांडर ऑफ द, यहाँ पे order of the British Empire है, यानी कि सी बी ई, जो आपका यहाँ पे 2003 बनाया है। नेक्स्ट है यहाँ पे आर्क नोवा, इंपॉर्टेंट है ये वाला, इसको देखिएगा, जो 2013 में ये बनाया है। तो यहाँ पे 2011 में यहाँ पे जापान में एक बड़े भूकंप और सुनामी की चपेट के दो साल बाद, दो साल बाद इन्होंने आर्किटेक्ट अराता अजोस्की और Aneesh Kapoor ने एक यहाँ पर मोबाइल कंस्ट्रक्शन हॉल को पूरा किया था। अब यहाँ पर देखते हैं आर्क नोवा है क्या। अब आर्क नोवा ये है, ये जो आप लोग दिख रहा है, ये वाला पिक्चर आप लोग को दिख रहा होगा, ये वाली पिक्चर, ये है आर्क नोवा। अब देखते हैं यहाँ पे अंदर से कितना ब्यूटीफुल दिखाई दे रहा है, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं आर्क ऑफ नोवा। तो ये है, ये बाहर का पार्ट है, ये वाला जो है, ये वाला जो है बाहर वाला पार्ट है, इसका मैं अंदर वाला पार्ट दिखा रही हूँ, ये वाला, ये है पार्ट इसका अंदर वाला, ये आप लोग देख सकते हैं। ये भी ज़्यादा अच्छा है, मतलब क्वेश्चन भी बहुत अच्छा है। तो यहाँ पे चलो आप लोग ने ये देख लिया है आर्क नोवा। अब हम बात करते हैं यहाँ पर जो 2013 में बनाया है, तो यहाँ पे when I am a pregnant जो है ये आपका मीडियम के कौन सा हो जाएगा, फाइबर ग्लास हो जाएगा। अब इसको भी देख लेते हैं, तो चलिए तो इसको भी देख लेते हैं, जो आपका ये भी साइ-, वो साइज़ कह रही हूँ, इसका यहाँ पे ईयर टाइम भी याद कर लेना। चलिए तो अब हम बात करते हैं यहाँ पे जो है, यहाँ पे चलिए तो ये पिक्चर है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे when I am a pregnant 1992। तो ये आप लोग एक मिनट, तो ये है यहाँ पर आप लोग ये पिक्चर देख सकते हैं, ये पिक्चर है, ये पिक्चर भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसको भी तैयार करिएगा। आता है ये भी एग्जाम में पूछ लिया जाता है, 1992 का है ये। अब हम दा-, देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट है, तो चलिए तो ये चीज़ तो दिखा दिया है। अब हम बात करते हैं यहाँ पे मेमोरी, मेमोरी है जो आपका किस कितने में बना है, 2008 में बना है, और 2008 में कब, कहाँ, न्यूयॉर्क में ये है। यहाँ पर टीज वैली जॉइंट है, ये इंग्लैंड में है।
अब हम देखते हैं यहाँ पे मेमोरी। मेमोरी भी इम्पोर्टेंट है, इसको भी देखिएगा। मेमोरी तो यहाँ पे अनुपम सूद का भी है, लेकिन पिक्चर है, स्कल्पचर नहीं है। तो यहाँ पर है, एक मिनट, हाँ, ये वाली जो पिक्चर है आप लोग देख रहे होंगे, ये है जो आपकी मेमोरी। ये वैसे आप लोग सोच रहे होंगे कि देखो ये मेमोरी कैसी है, है ना, ऐसा लग रहा है कि कोई ढोलक जैसी हो, है ना। <laughs> बहुत सारे स्टूडेंट के मन में जो लगा अरे ये कैसा है, ये कौन सी मेमोरी हो। चलिए तो ये चीज़ हो गया है, इसको अच्छे से इसको भी तैयार करिएगा। बस आपको ईयर याद करनी है, 2008 का है, बाकी कहाँ पर है, न्यूयॉर्क में है। बस आपको क्या ही पढ़ना है, बस थोड़ा सा तो पढ़ना है, क्यों। <laughs> चलिए बहुत सारा पढ़ना है, अभी नहीं, पिक्चर अभी बाकी है, बहुत सारा है वर्क, बहुत सारा काम करना है आपको, बहुत सारा लर्न करना है, बहुत सारे artist हैं। एक तो artist ही ख़त्म ही नहीं हो रहे हैं। मैं तो डेली पढ़ा रही हूँ artist, मैं सोच रही हूँ artist कब ख़त्म होंगे कि मैं, मैं ताकि वेस्टर्न का भी शुरू करूँ। क्लास भी मेरी तीन दिन चलती है, लेकिन समझ में नहीं आता है कि कैसे कैसे पढ़ाऊँ कि सारा ही आपको पूरा करवा दिया जाए। चलिए तो is if to celebrate, is if to celebrate जो 1981 में है, तारातंत्र बाकी है जो अन्य है वो उसको देख लेते हैं। वेरी इंपॉर्टेंट है जो मैं बताती जा रही हूँ, उसको तो बहुत अच्छे से याद कर लेना। डर्टी कॉर्नर है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और ये डर्टी कॉर्नर है इस पर बहुत ज़्यादा विवादित हुआ था कि मतलब इतनी ऐसी पिक्चर कौन बना सकता है, ऐसे पिक्चर, तो यहाँ पर उसके लिए विवादित हुआ था। यहाँ पर कौन सा डर्टी कॉर्नर, जैसे कि एम एफ हुसैन का हुआ था, ऐसे ही ये भी हैं, तो इनका भी डर्टी कॉर्नर है। यहाँ पर एक मतलब जो महिला है उसी का मतलब कोई भी महिला, जो कोई भी महिला हो सकती है, तो उसी का ही यहाँ पर उन्होंने ये चीज़ सब बनाया था। तो यहाँ पर है, आप लोग देख सकते हैं ये पेरिस में है जो 2011 में बनाया था। तो यहाँ पे चलिए डर्टी कॉर्नर को भी यहाँ पर देख लेते हैं। यहाँ पर ये है Aneesh Kapoor जो आपका डर्टी कॉर्नर, डर्टी कॉर्नर है जो आपका यहाँ पर फिर 2015 में बनाया। यहाँ पर ये याद रखिएगा जो डर्टी कॉर्नर है, एक मिनट बता देती हूँ, जो डर्टी कॉर्नर है यहाँ पे 2011 में बना था। तो दो ये जो है यहाँ पर इसको यहाँ पर पेरिस में स्थापित किया था, मतलब पेरिस में स्थापित किया, पेरिस में यहाँ पर लाया गया था। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये वाली पिक्चर Aneesh Kapoor है यहाँ पे जो बनाया है यहाँ पे डर्टी कॉर्नर। तो यहाँ पर है ये आप लोग देख सकते हैं, मतलब वैसे तो अच्छा लग रहा है, वैसे डिज़ाइन बढ़िया लग रही है, लेकिन वो किसी का है ना कोई गलत मतलब निकाल लेता है, मतलब है नाम तो उसी बनाया तो उसी के लिए था। तो यहाँ पर है, यहाँ पर इन्होंने है यहाँ पर ये बनाया है, तो आप लोग देख सकते हैं ये डर्टी कॉर्नर। अब हम बात करते हैं यहाँ पे नेक्स्ट है shooting at the corner. Shooting at the corner है जो 2009 में ये बनाया हुआ है। तो अब हम देखते हैं यहाँ पर कौन सा है शूटिंग एट द कॉर्नर, देखते हैं। चलिए तो शूटिंग एट द कॉर्नर गया कहाँ, अरे गया कहाँ ये, चलिए गायब हो गया है लगता है, नहीं गायब नहीं हुआ होगा, इसको अभी ले आते हैं <laughs> जादू से लेकर आते हैं इसको। चलिए तो शूटिंग एट द कॉर्नर भी पिक्चर उसको देखना भी बहुत ज़रूरी है। चलिए तो उसको भी देखते हैं।
ये लोग आप लोग देख सकते हैं शूटिंग कॉर्नर, ये है शूटिंग एट द कॉर्नर, ये है पिक्चर, ये वाली जो पिक्चर बनाई है, ये वाली पिक्चर नहीं सॉरी स्कल्पचर जो बनाया है यहाँ पर 2009 में ये बनाया है, ये आप लोग याद रखिएगा। बाकी इनको देखो इसका जो आपको जो एक्स्ट्रा मैं बता रही हूँ इसमें आप लोग को कोई ज़्यादा ज़रूरी नहीं है ईयर याद रखने की, जो दो, दो तीन बताई है उसका आप लोग ज़रूर याद रख लेना। बाकी ये जो है आप लोग इसकी बस याद रख लेना कि हाँ शूटिंग एट द कॉर्नर किसका है, डर्टी कॉर्नर किसका है, बस आप लोग ये याद कर ले कर लीजिएगा। तो ये जो है यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये वाली पिक्चर है। नेक्स्ट देखते हैं आपकी कौन सी है, यहाँ पर मदर एंड माउंटेन, नहीं शूटिंग नहीं, ये वाला नहीं बताया ना। यहाँ पर इसको भी देखते हैं, यहाँ पे I discovered a mountain blooming with red flower, ये वाली पिक्चर भी ठीक ठीक है, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। मदर एज माउंटेन, यहाँ पर चलिए मदर एज माउंटेन वाला देख लेते हैं। यहाँ पर पिक्चर जो है मदर एज माउंटेन वाला भी यहाँ पर देख लेते हैं, ठीक है। चलिए तो देखते हैं, यही वाली पिक्चर है जो आप लोग देख सकते हैं। थोड़ी सी पिक्चर मिस्टेक हो गई है उसमें, ऊपर नीचे हो गई थी, तो चलिए तो उसको सही कर दिया है। तो यहाँ पे मदर एज माउंटेन है जो 1985 में ये बनाया है, तो आप लोग देख सकते हैं ये वाली पिक्चर है, तो ये भी अच्छी लग रही है पिक्चर ये वाली। चलिए तो ये है। अब हम बात करते हैं, ये मेमोरी हो गई है। अब हम बात करते हैं यहाँ पे कौन कौन सी हो गई है। चलिए तो सब हो गई है यहाँ पे, बस थोड़ी सी और बची है उसको भी अच्छा से देख लेते हैं। बाकी उसके बारे में हम पुरस्कार के बारे में देखते हैं। सी कर्व है, तो सी कर्व जो 2009 में बनाया है, तो यहाँ पे सी कर्व आप लोग देख सकते हैं, ये सी कर्व है, सी के आकार में है। यहाँ पर ये भी स्टेनलेस स्टील में बनाया है यहाँ पे सी। चलिए तो ये चीज़ हो गया है। अब हम बात कर किसी करेंगे यहाँ पे six secrets place, six secret place है जो 1983 में बना है। मैडोना 1989 से 90 है। डिसेंट इनटू लिम्बो है ये जो 1992 में है। Making in making the world many जो 1997 में है, उन्नीस सौ सत्तानवे। चलिए तो यहाँ पर उसको अच्छे से देखिएगा। चलिए तो ठीक है, तो इसको अच्छे से देखिएगा। बाकी तो मैंने आपको जितनी भी है पेंटिंग करा दी हैं, इसके अलावा दो तीन जो बची हैं उसको भी बता देते हैं। यहाँ पे Aneesh Kapoor की ये जो आप लोग देख सकते हैं डिसेंसेशन जो आपके 2014 में ये आप लोग देख सकते हैं बनाया है यहाँ पर ये पिक्चर। चलिए तो अब हम बात करते हैं यहाँ पे नेक्स्ट है। यहाँ पे देखो एक है यहाँ पे डिसेंशन, ये वाली नहीं, यहाँ पर अभी जो आप लोगों ने देखा था यहाँ पर ये वाली पिक्चर, ये पिक्चर जो आप लोग देख रहे हैं टर्निंग द वर्ल्ड इनसाइड, एक था इनसाइड था, एक था आउटसाइड था। ये है turning the world inside out है, ये जो आपका 1995 में ये बनाया है, ये वाला है इनसाइड, ये इनसाइड है यहाँ पर, ये वाला इनसाइड वाला है, ये वाला एक बनाया था आउटसाइड में जो मैंने आपको पहले ऐसी पिक्चर दिखाई थी, ये वाली ऐसी पिक्चर दिखाई थी। चलिए तो क्या मुझे दोबारा से ऊपर करना पड़ेगा, आप लोग समझ गए होंगे कि मैंने कौन सी पिक्चर की बात कर रही हूँ, ये वाली बात कर रही हूँ, ये वाली। चलिए तो ये वाली इस पिक्चर की बात कर रही हूँ। तो ये भी पिक्चर दोनों ही हैं, दोनों ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग उसको ज़रूर देखिएगा।
देखिएगा नहीं, लर्न करिएगा। <laughs> देखने से कुछ नहीं होगा, लर्न करिएगा। चलिए तो अब हम बात करते हैं यहाँ पे कौन सा बात करते हैं, कौन सी बात करते हैं यहाँ पे। नेक्स्ट देखते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं प्रथम प्रदर्शनी। प्रथम प्रदर्शनी जो उनकी हुई है यहाँ पे कब, 2008 में हुई है पेरिस में। और 1999 में वे रॉयल अकादमी के सदस्य के रूप में चुने गए। कब चुने गए थे? 1999 में वे रॉयल अकादमी के सदस्य के रूप में चुने गए थे। आप लोग इसको ज़रूर याद करिएगा। अब हम बात करेंगे यहाँ पे इनके पुरस्कार। पुरस्कार इनको क्या क्या पुरस्कार मिला है, चलिए देखते हैं। तो इनका देखो दो ही चीज़ याद रखिएगा, प्रथम प्रदर्शनी, एक मिनट, प्रथम प्रदर्शनी उन्नीस सौ निन्यानवे में रॉयल अकादमी के सदस्य के रूप में चुने गए, ये आप याद रखना है। पुरस्कार देखते हैं, इनको 1991 में इनको टर्नर पुरस्कार मिला और 2012 में पद्म भूषण से पुरस्कार मिला, वो भी भारत सरकार के द्वारा, क्योंकि भारतीय ब्रिटिश मूर्तिकार हैं, ऐसा तो है नहीं कि ब्रिटेन के ही हैं, वहीं के हैं, भारतीय ब्रिटिश मूर्तिकार हैं। तो इनको पद्म भूषण मिला है 2012 में मिला है, इसको याद रखिएगा। टर्नर पुरस्कार है, वेरी इंपॉर्टेंट है। नाइटहुड यानी कि सर की जो उपाधि, जैसे सर अलेक्जेंडर कनिंघम, आप लोग ना सर की उपाधि मिल जाती है, वही नाइटहुड है यहाँ पे, जो ब्रिटिश साम्राज्य के सर्वोच्च सम्मान में से एक, इसकी मतलब सर्वोच्च सम्मान में से एक है। कौन सा? नाइटहुड सम्मान, जो इसकी स्थापना जो हुई थी यहाँ पर 4 जून 1917 को हुई थी। ये कौन सा? नाइटहुड। अब हम बात करते हैं यहाँ पे 2017 में इजराइल के प्रतिष्ठित जेनेसिस पुरस्कार भी Aneesh Kapoor को मिल चुका है। देखो यहाँ पे मैंने आपको ये चीज़ बता दिया है, तो आप लोग देखो जितना हो सके बहुत अच्छे से लर्न करिएगा। पद्म भूषण यहाँ पर याद करना है, इसको बहुत अच्छे से याद रखिएगा। यहाँ पे एक एक बात बता देती हूँ कि आपको क्या क्या कहाँ से, देखो इनमें से सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो एक बार लाइन खींच देती हूँ, आप लोग कॉपी में यहाँ पे लिख लेना। एक है यहाँ पर एक पद्म भूषण वाला मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्लियर। इनकी है प्रथम प्रदर्शनी, वेरी इंपॉर्टेंट है, ये दोनों ही पॉइंट इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे जो है यहाँ पर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो कौन कौन सा है। डर्टी कॉर्नर मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग ज़रूर तैयार करिएगा। ये हो गया। अब हम बात करते हैं इसमें से कौन सा हो जाएगा, making, sea curve, mother, dirty corner, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो बता रही हूँ। मेमोरी वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। मदर एज माउंटेन इंपॉर्टेंट है। When I am pregnant most important है, ये वाला मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग ज़रूर याद रखिएगा। ये वाला ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पे आर्ट ऑफ नोवा, ये भी इंपॉर्टेंट है। बाकी आपको मैंने जो तो बता दिया है बहुत अच्छे से याद रख लेना, और बाकी आप लोग रिवीजन करते रहिएगा, अच्छे से करते रहिएगा। क्लाउड गेट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसका स्थान, साइज़ जितना भी है सब लोग याद रखना। एक ऑर्बिट मित्तल वाला जो है यहाँ पर, इसको भी याद रखिएगा। ये है, ये जो आपको दो तीन पिक्चर जो बता रही हूँ मतलब बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोग उसको याद रखिएगा। ये है यहाँ पे आर्सेलर मित्तल जो ऑर्बिट है, तो ये आप लोग उसको ज़रूर याद रखिएगा। ये तीनों ही बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ पर, उसको याद रखिएगा। बाकी तो मैंने आपको पूरा बता दिया है, आप कोशिश करें कि बहुत अच्छे से तैयार करिए, बहुत अच्छे से करिए। यहाँ बाकी Aneesh Kapoor से इतना है कि यहाँ पे जितना मैंने आपको करा दिया है, एक भी क्वेश्चन आपका बिल्कुल भी एग्ज़ाम से बाहर नहीं जाएगा। तो आपका पूरा कंप्लीट हो गया है, तो इसको देखिएगा। बाकी आपकी क्लास यहीं पर फिनिश होती है। बाकी सारे स्टूडेंट जाते जाते लाइक ज़रूर करना, लाइक करना ना भूलिएगा और शेयर भी करिएगा। शेयर तो खैर करते ही नहीं है, तो चलो कोई बात नहीं, कहना मेरा धर्म है। <laughs> चलिए तो लाइक शेयर करिएगा और टाइम मिले तो कमेंट भी ज़रूर करिएगा। तो कमेंट करेंगे तो अच्छा लगेगा, बस अच्छा लगता है कमेंट करते हैं, बाकी और कुछ नहीं। बाकी आपकी क्लास यहीं पर फिनिश होती है। फिर मिलते हैं कल मैराथन क्लास के साथ। आपका सभी लोग ज्वाइन हो जाइएगा नाइन ओ क्लॉक, पता है ना, नाइन ओ क्लॉक। जो बहुत सारे स्टूडेंट के क्वेश्चन गलत हो जाते हैं, जिसका टॉपिक का नाम है एस्थेटिक, वेरी इंपॉर्टेंट को वो है आपके, कम से कम ये क्वेश्चन है, ये कर लेंगे तो इतना है कि आपका हर एग्ज़ाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, हर किसी का एग्ज़ाम के लिए आपका एस्थेटिक आता ही आता है। चलिए तो आपकी क्लास यहीं पर फिनिश करते हैं, फिर मिलते हैं। Okay, thank you everyone.